हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही बड़ी चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ, वो है Xiaomi ने अपने जो अपडेट था nine point five point three point zero उसको अपडेट करने के बाद अपने ऐप्स को भी अपडेट किया है और वो बहुत ही काफ़ी अच्छी तरीके से अपडेट किया है। तो फ्रेंड्स, अगर आप नहीं जानते इसको कैसे अपडेट करते हैं तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और फ्रेंड्स, मैं आपको बताऊंगा जिन जिन ऐप का अपडेट किया है उसमें क्या क्या नया फीचर्स आया है। तो फ्रेंड्स, बिना वक्त गवाए चलिए शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले ज़रूर ये रेड वाला सब्सक्राइब बटन दबा देना और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना ताकि फ्यूचर में मैं वीडियो अपलोड करते ही आपको पहले मिल जाए।
तो friends, nine point five point thirteen point zero को अपडेट करने के बाद Xiaomi ने अपने ऐप को भी अपडेट किया है, जिसकी वजह से हमको काफ़ी सारे अच्छे अच्छे फीचर्स मिले उन ऐप में, Xiaomi के ऐप में। तो फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाऊंगा कि किन किन ऐप में वो फीचर्स मिले। वो फीचर्स मैंने ढूंढ निकाला है और उसको मैंने अपने नोट ऐप में सेव करके रखा है, मुझे आपको बोलने में आसानी हो। तो फर्स्ट फीचर्स है file manager look change and language features add and delete style. तो फ्रेंड्स, इसका मतलब है अगर हम फाइल मैनेजर में जाते हैं तो फ्रेंड्स इसका लुक चेंज हो चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले तीन तीन था, अभी चार बाई चार है, I mean four by four है। और इसमें आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, सेटिंग में अगर जाता हूँ तो हमको एक लैंग्वेज सिस्टम आ जाता है। हाँ, हम अपने हिसाब से लैंग्वेज को चूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हम अपने हिसाब से लैंग्वेज को चूज़ कर सकते हैं। और अगर हम किसी चीज़ को डिलीट करते हैं, मानिए मैं इसको डिलीट करता हूँ, आप देखेंगे डिलीट का जो एनिमेशन स्टाइल है वो भी चेंज हो चुका है और काफ़ी हद तक अच्छा दिख रहा है पहले से, आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं सेकंड में। सेकंड में app vault with football carnival. अगर हम अपने फ्रेंड्स ऐप फोल्ड में जाते हैं, अपने ऐप फोल्ड में देखेंगे आप, इसमें फुटबॉल कार्निवल का एक शॉर्टकट भी ऐड कर दिया गया है, जिसमें आप अपना टीम को चूज़ कर सकते हैं, उसका स्कोर देख सकते हैं, क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, आप कुछ भी कर सकते हैं इसके ऐप फोल्ड में। ये नया एक फीचर्स आ गया है। और फ्रेंड्स, अगर हम थर्ड में जाते हैं तो थर्ड में है insert theme in note app. तो फ्रेंड्स, अगर हम, ये तो हमारा नोट ऐप है, आप देख सकते हैं हमारा नोट ऐप में थीम भी दे सकते हैं। कैसे आपको इसमें क्लिक करना होगा, आप देख सकते हैं बहुत सारी थीम है। मैं अगर इस थीम को चूज़ करूँ तो नोट ऐप थोड़ा ऐसा दिख रहा है, जो बहुत ही अच्छा दिखता है। इसमें देख सकते हैं ट्वेंटी थर्ड जून भी आ रहा है। अगर अगर मैं इसको सिलेक्ट करूँ तो ऐसा दिखेगा, अगर इसको सिलेक्ट करूँ तो ऐसा, इसको ऐसा। तो फ्रेंड्स, इस काफ़ी देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो ये तो एक बहुत बढ़िया अपडेट था हम लोग के लिए। और अगर हम फोर्थ की बात करें तो football shortcut, a football shortcut in music app. तो फ्रेंड्स, अगर हम म्यूजिक ऐप में जाएंगे, म्यूजिक ऐप में देखेंगे हम ऊपर में एक फुटबॉल का लोगो आ चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्च के बगल में। अगर हम इसमें क्लिक करते हैं तो हमारा जो Mi ब्राउज़र है वो खुल जाता है और हमको एक Mi के साइट पे लेके जाता है जहाँ पे आपको सिलेक्ट करना का कौन सा टीम जीतेगा नहीं जीतेगा, आपको कुछ कॉइन भी दिया हुआ है, ऐसे करके आपको खेलना पड़ेगा। और football related, world cup related match का भी न्यूज़ आपको मिलता रहेगा इसमें। तो फ्रेंड्स अब हम नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। तो अगर हम फ्रेंड्स फाइव देखें, फाइव में लिखा हुआ है कि total look change in M I browser and insert app shortcut and change search bar. तो फ्रेंड्स हम लोग का जो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम था अपने Mi ब्राउज़र में, वो अभी ख़त्म हो चुका है। Xiaomi ने बहुत बढ़िया काम किया है इस अपडेट के बाद। आपको मैं दिखाऊंगा, आप देख सकते हैं Mi का जो ब्राउज़र है उसका लोगो टोटली चेंज हो चुका है और काफ़ी हद तक बहुत ही अच्छा दिखता है। और आप देख सकते हैं अगर मैं स्वाइप करता हूँ तो काफ़ी सारे जो पॉपुलर ऐप्स है उनका शॉर्टकट भी आ चुका है। फ़ोन पे, Myntra, make my trip, Kotak, देख सकते हैं इसका तो शॉर्टकट आ चुका है। और Miui ten में तो और सारे शॉर्टकट आएगा। और फ्रेंड्स और एक बात की बात कर, चीज़ की बात करेंगे हम, अगर हम सर्च बार में जाते थे और कुछ मानिए टाइप करते थे तो हमारा जो सर्च बार नीचे आ जाता था और हमको सर्च में क्या लिख रहे हैं हमको दिख भी नहीं पाता था। अब हम लिख देते थे तो होता था, कभी नहीं होता था। तो अब देखेंगे फिर सर्च बार को ऊपर में ही फिक्स कर दिया गया है और इसका जो एक ब्लू वाला आइकॉन, सर्च वाला आइकॉन है, वो देखने में बहुत ही बढ़िया दिखता है। और इसमें का Xiaomi ने बहुत अच्छा काम किया है, इसके लिए Xiaomi को हम थम्स अप देते हैं। और आप देख सकते हैं क्विक सर्च भी आ रहा है एक, अगर आप कुछ टाइप करें तो उसका एक क्विक क्विक सर्च आ रहा है, आप इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। और ओवरऑल फ्रेंड्स Xiaomi ने इस ऐप के ऊपर बहुत बढ़िया काम किया है, आप खुद ही देख सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर हम सिक्स में जाए, WeChat option in M I calculator, तो फ्रेंड्स Mi कैलकुलेटर में WeChat option को भी इंक्लूड कर दिया गया है। तो अगर हम फ्रेंड्स Mi कैलकुलेटर में जाते हैं, यहाँ पे जाते हैं और सेटिंग में जाते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक फॉलोअर्स करके WeChat पे क्लिक करते हैं। अगर आप WeChat पे है तो आप यहाँ से Mi को फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे कॉपी करके आपको WeChat में पेस्ट कर देना है। अगर आपको फ्रेंड्स इसके बारे में और कुछ भी जानना हो तो आप वीडियो के सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं आपके लिए एक नया सा वीडियो बनाऊंगा इसके ऊपर। तो फ्रेंड्स अगर हम नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट है कंपास एडेड कैमरा फीचर्स। तो फ्रेंड्स अगर हम कंपास खोल लेते हैं अपना, उसमें फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ऐसा हमारा कंपास होता है। अगर हम फ्रेंड्स इसको थोड़ा हम ऊपर की तरफ कैमरे को करें तो आप देख सकते हैं कैमरा ऑन हो जाता है। फ़ोन को अगर हम ऊपर की तरफ करें तो कैमरा ऑन हो जाता है। और इसमें देख सकते हैं अगर हम स्लाइड करें, एक और एक सेंटर फीचर्स है, जब आप सेंटर को कर सकते हैं फ़ोन का, और उसको भी अगर हम ऊपर करें तो देख सकते हैं कैमरा ऑन हो जा रहा है।
तो फ्रेंड्स इस फीचर्स को देखने में बहुत बढ़िया लगते हैं और पहले से जो था अपना कंपास वो देखने में बहुत ही अच्छा हो गया है और नीचे एन एल ई एल का फीचर्स भी दिया हुआ है। तो इसमें फ्रेंड्स Xiaomi ने बहुत अच्छा काम किया है, अपने ऐप्स के ऊपर काम करना भी बहुत ही बढ़िया डिसीजन है, मैं कहना चाहूँगा। तो उसके बाद जो देखेंगे add live T V features in M I remote. तो फ्रेंड्स अगर हम अपने Mi रिमोट में जाते हैं और उसमें देखेंगे अब नीचे में एक लाइव टीवी का फीचर्स भी आ चुका है। आप यहाँ पे अपने फेवरेट मूवीज़ को भी देख सकते हैं लाइव टीवी में और चैनल भी है इसमें काफ़ी सारे देख सकते हैं, Pogo, Colors, Sun T V, H B O, Zee T V, Star Plus, Sony T V, काफ़ी सारे चैनल्स हैं इसमें। Sony Pix, H D, H D channel भी मिल जाते हैं आपको यहाँ पे। और ये फ्रेंड्स बहुत बढ़िया हो चुका है अभी, आपको देख सकते हैं सेट टॉप बॉक्स का भी वहाँ पे कुछ लोगो आता है, आप जिसे रिमोट बना सकते हैं अपने। ये तो पहले ही था, लेकिन एक लैंग्वेज का भी सेक्शन आ चुका है। आप इसमें बंगाली चाहे हिंदी चाहे इंग्लिश चाहे कुछ भी कर सकते हैं। जनरल में आके एंटरटेनमेंट, यानी कि एक अपने जो सेट टॉप बॉक्स में जो फीचर्स होते हैं उस फीचर्स को ही काफ़ी हद तक इंक्लूडेड कर दिया गया है अपने, जो कि बहुत बढ़िया दिख रहा है।
तो फ्रेंड्स अगर हम अपने नाइन फीचर्स की बात करें तो हम अपने देखते हैं नाइन फीचर्स है जो है जो है M I drop full change. तो फ्रेंड्स Mi ड्रॉप को फुल चेंज कर दिया गया। तो Mi ड्रॉप को देखेंगे सेंड और रिसीव में दोनों का दोनों लोगों का चेंज कर दिए गए और ऊपर में एक फुटबॉल का आइकन भी दिया हुआ है, जैसे कि हमारे जो Mi म्यूजिक में था वैसे ही। और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे फीचर्स को इंक्लूडेड कर दिया गया है, जैसे निक नेम दे सकते हैं आप अपना और कस्टम थीम भी दे सकते हैं। जो अभी कस्टम थीम फीफा है आप देख सकते हैं, अगर हम डिफॉल्ट में दे तो ऐसा हो जाएगा और अगर हम कस्टम थीम दे जो फीफा वर्ल्ड कप है तो ऐसा हो जाएगा। तो एक बहुत ही बड़ी देखने में काफ़ी हद तक अच्छा लगता है इस थीम फीचर्स को। तो चलिए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट जो है add graphs in weather app. तो फ्रेंड्स जो हमारा वेदर ऐप है आप देखेंगे वेदर ऐप में नीचे में ग्राफ दिया हुआ है, देख सकते हैं आप ऐसे करके काफ़ी हद तक देखने में अच्छा लगता है। और अगर हम मोर डिटेल्स में क्लिक करें तो वैसे ही हमको जाके देखना पड़ता है और हम शेयर भी कर सकते हैं यहाँ से वेदर रिपोर्ट। तो ओवरऑल फ्रेंड्स बहुत अच्छा काम किया है, अपने खुद ऐप को भी इम्प्रूव करता है Xiaomi। और फ्रेंड्स लास्ट चीज़ जो आप काफ़ी देर से इंतज़ार करके बैठे हैं कि कैसे इस सब को अपडेट करते हैं, तो फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा, आपको सेटिंग में जाना होगा। आप लास्ट ऑप्शन में जाइए, एकदम लास्ट में जाके देखते हैं सिस्टम ऐप्स अपडेट। अगर आप हम आप फ्रेंड्स इसमें क्लिक करेंगे तो आपको जो जो आपका अपडेट पेंडिंग है पूरा का पूरा यहाँ पे शो करेगा। आपको सिर्फ अपडेट करना पड़ेगा और वो अपडेट जो Mi ऐप है उसके थ्रू होगा, ऑटोमेटिकली वहाँ पे अपडेट होगा और ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएगा। तो आपको फ्रेंड्स सिर्फ सेटिंग में जाना है नीचे की तरफ और देखना है सिस्टम अपडेट में आपका क्या क्या अपडेट पेंडिंग है और आपको सिर्फ अपडेट कर लेना है और आपके पास भी ये सारे कूल फीचर्स आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे, मेरी ये कोशिश को एक कुछ बताने की, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं Redmi note five pro related हमेशा वीडियो लाता रहूँगा और लाता भी हूँ अच्छी अच्छी Redmi note five pro related। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और शेयर तो इस वीडियो को ज़रूर करना। तो फ्रेंड्स इसी बात पर बाय।